दोस्तों, अगर आपने ली है ये मेज़ या फिर एक चेयर या फिर ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जिसमें आपको ज़रूरत पड़ी हो स्क्रूज और बोल्ट्स की तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ पड़ती है? हाँ, आपने बिल्कुल सही समझा। एक screw driver सेट, एक बेहतरीन screw driver सेट जिसे मैंने लिया था Amazon से। मुझे ये पड़ा था करीबन वन थाउज़ेंड रुपीज़ का। बोश का ये screw driver set 38 TLG pieces के साथ आता है। इसमें तरह तरह के screw driver sets, Allen keys और बढ़िया बढ़िया तरीके के बिट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसे कैसे यूज़ किया जाता है। जब आप इसे खोल के देखेंगे तो आपको दिखेगी मेन बॉडी। ये इसकी मेन बॉडी है। इसका जो ग्रिप है ये रबराइज्ड मटेरियल का है, तो इससे काफ़ी अच्छी ग्रिप आपको प्रोवाइड होती है, जो कि आपको एकदम सक्शन की तरह पकड़ लेगी। इसका ये मटेरियल रबराइज नहीं है बिकॉज़ ये हार्ड मटेरियल है जो कि इसको एक काफ़ी स्टडी फील देता है। और यहाँ पर जो आप देख सकते हैं ये स्टील है। Okay, now how to use it. जब आपको कोई भी स्क्रू टाइट करना होगा, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने स्क्रू लिया, आपको इसे अंदर डालना पड़ेगा थोड़ा सा tightly because it's not easy to get it you know in it when you first use it. जब आप पहली पहली बार आप इसे यूज करोगे तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा जान ला के घुसाना पड़ेगा और ये एक बिल्कुल नॉर्मल सी चीज़ है। हालांकि जितना आपको लग रहा होगा उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है इसे निकालना और लगाना, बट मुझे काफ़ी पड़ा था फॉर फर्स्ट टाइम और मुझे ऐसा लगा था कहीं ये ख़राब screw driver सेट तो नहीं, but this is normal. Now how to use it. आप इसके इस पार्ट को ऊपर करेंगे जब आपको टाइट करना होगा तो, और आप जब इसे खोलना होगा तो आप इसे पीछे करेंगे और इसे खोल पाएंगे। ठीक है, अब आप पूछ रहे होंगे कि इसे ऊपर नीचे करने से क्या होता है। जब आप इसे ऊपर करेंगे और किसी भी पार्ट को खोल रहे होंगे तो वो मटेरियल खुलेगा, वो screw ड्राइवर जो होगा वो इससे, मतलब कि अगर मैं इसे ऊपर करके रखता हूं तो इससे बंद होगा, बट जब मैं इसे अपोजिट डायरेक्शन में खींचूंगा, सी, ये जो screw ड्राइवर का हेड है ये एकदम स्टेशनरी है और इसका हैंडल रोटेट हो रहा है। तो इससे क्या हेल्प मिलती है, जब आप बहुत लंबे समय तक आपको कुछ स्क्रू करना हुआ तो आप इसकी मदद से आराम से एक ही बार में कर सकते हैं। आपको बार-बार पुराने स्क्रू ड्राइवर्स की तरह से इसे घुमा करके टाइट या घुमा करके खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिमिलरली आप इसे पीछे करके खोल सकते हैं, ठीक है, और आप इसकी मदद से आराम से स्क्रू ड्राइवर्स को खोल सकते हैं। अगर बात करी जाए कि इसको बीच में रखने से क्या होता है, तो इसको बीच में रखने से वही होता है जिस तरह के आपके और मेरे पास और पुराने हुए स्क्रू ड्राइवर्स पड़े हुए हैं।
ये बहुत ही मज़बूत है। अगर आप इसे फील कर सकते हैं कि ये जल्दी ख़राब नहीं होने वाला, इसको कुछ नहीं होने वाला because this is really really strong. Now मैं इसको वापस से लगा देता हूँ। अब आप देखेंगे कि इसमें आपको बहुत तरह के बिट्स मिलते हैं और आप मेरा यकीन मानिए, मैंने इससे ये चेयर बिल्ड करी है, मैंने इससे अपनी टेबल बिल्ड करी है, मैंने इससे अपनी बाइसिकल तक बिल्ड करी है। यस, आजकल की मॉडर्न बाइसिकल्स, ये जो आप एलन की कीज देख रहे हो, ये इसके बहुत काम में आती है, खासकर कि these two, because these two are the ones which you be you'll be using most of the time. और ये बड़ी वाली कभी कभार यूज आती है अगर आपके टायर्स एलन कीज को सपोर्ट करते हैं तो, और क्विक रिलीज के साथ नहीं होते हैं तो। तो ये रहा इसका सेटअप। और अब बात कर ली जाए इस मैजिकल कंपोनेंट की, ये क्या करती है जादुई सी चीज़। एक्चुअली में ये एक्सटेंशन है और ये एक्सटेंशन क्या करता है, ये एक्सटेंशन आपको कुछ नहीं करता, इसको एक्सटेंड कर देता है। हालाँकि मैं आपको बता दूँ कि एक्सटेंशन एक और चीज़ बढ़ा देता है, वो होती है इसकी मैग्नेटिक कैपेबिलिटी, जो कि आपको नॉर्मली इसके अंदर देखने को नहीं मिलती है। ये टाइटली इसके साथ जुड़ जाता है because इसके अंदर बॉल्स होते हैं और वो बॉल्स इसको टाइटली होल्ड अप कर लेते हैं एडजस्ट होकर के, तो ये बाहर नहीं निकल पाता। But this is not the same for this thing, because ये चीज़ इसके बेस को होल्ड करती है, बट इसका माउथ जो होता है वो मैग्नेटिक होता है और इसमें आराम से आप इसे डाल करके चीज़ें खोल या बंद कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और इसकी साउंड काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री है, पता नहीं क्यों, बट मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। और मैं अगर बात करूं इसके इस कंपोनेंट के बारे में, तो इससे एक और फ़ायदा होता है, अगर आप कोई मटेरियल लोहे का पिक कर रहे हो तो आपको मैग्नेटिक कैपेबिलिटी मिलती है just because it's connected to magnet. Now let's move on. आपको पता चल चुका है इसमें इतने तरह के, के मैग्नेटिक बिट्स रहती हैं। हाँ, बट एक बात और आपको पता चल ही चुकी होगी इसको अंदर से देखने पे कि कोई बहुत छोटे बिट्स नहीं है, ज़्यादातर बिट्स बड़े हैं, तो वो बड़ी चीज़ों को खोलने और बंद करने के काम में आते हैं। हाँ, आप इससे अपने लैपटॉप को खोल सकते हो, उसको ठीक कर सकते हो, जैसा कि मैं कर चुका हूँ, रैम बढ़ा सकते हो। फिलिप्स के ज़ीरो और फिलिप्स के वन स्क्रू ड्राइवर्स ज़्यादातर यूज़ होते हैं, मे बी टी फिफ्टीन, बट उससे ज़्यादा छोटा कोई भी नहीं यूज़ होता। बेसिकली बहुत ज़्यादा छोटे यूज़ होते हैं आपके आजकल के स्मार्टफोन्स में। और हाँ, आप इससे, आप इससे इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के लिए यूज़ नहीं कर सकते, basically electrical and mechanical components mainly. Okay, अब बात आते हैं टॉर्च पे। इस टॉर्च का यूज़ मैंने आज तक नहीं करा क्योंकि इसमें एक ट्रिपल ए बैटरी लगानी पड़ती है जो कि इसके साथ नहीं मिलती है, और खास करके मुझे इसको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि मेरे पास एक ऑलरेडी टॉर्च है।
वेल, ये काफ़ी पावरफुल है मतलब फॉर द साइज़ एंड अभी तक मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी but this is quite handy also ये सारी क्या चीज़ें हैं और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं? आप थोड़े ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएँगे जब आप पहली पहली बार इस चीज़ को देखेंगे। तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस पार्ट का क्या होता है। कोई भी हेक्स बोल्ट जब कहीं भी होता है तो आप इसकी मदद से उसे खोल सकते हो, ठीक है? फॉर एग्जांपल कोई हेक्स बोल्ट किसी किसी पाइप सर्कुलर पाइप डायमीटर के अंदर होता है बाइसिकल्स के अंदर और आपके स्कूटर्स और may be pipes related work में वो अंदर होते हैं और वो आपके अंदर किसी और चीज़ से नहीं जा सकते, ठीक है? अगर आप सोचें कि आप उसे प्लायर से या फिर आ, किसी और सेट से खोल पाए नहीं तो उसमें आप इन्हीं चीज़ों का यूज़ करते हैं। और इन चीज़ों का यूज़ कैसे करते हैं तो आप इसकी मदद इसको इससे कैसे यूज़ कर पाओगे? तो आप जब देखोगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा ये पार्ट ओके? इस पार्ट में कुछ भी मार्किंग नहीं है बिकॉज़ ये इस चीज़ के लिए ही बना हुआ है। आप इसे लगाओगे उल्टी तरफ़ से ओके? और ये चीज़ इसमें चली जाएगी ऐसे। ये चीज़ इसे कस करके बंद कर देगी और आप इसकी मदद से खोल या बंद कर सकते हो, पीछे घुमा करके फिर खोल भी सकते हो। ये चीज़ें आप अपनी साइज साइज के अकॉर्डिंग इसे चूज़ कर सकते हो। और बाकी इसमें इतने ही मटेरियल है और इतना आपके लिए बहुत ज़्यादा, एक बात कहूँ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मीन्स इससे ज़्यादा आपको वैसे भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। हालाँकि मैं इलेक्ट्रिक screw driver भी बॉश के लेने का सोच रहा था, बट वो कहते हैं ना कि कुछ ज़्यादा ही आउट ऑफ एडवांटेज चला जाएगा। मुझे उतने एडवांटेजेस की ज़रूरत नहीं है और ना ही उसका बजट बहुत सस्ता है। तो इतना बजट काफ़ी अच्छा था। मुझे ये थाउजेंड रुपीज़ का पड़ा था, अभी ये करीब ट्वेल्व हंड्रेड का है, थाउजेंड और ट्वेल्व हंड्रेड में फ्लक्चुएट करते रहता है। तो ये है पूरा बॉश का सेट। काफ़ी कॉम्पैक्ट है, आप इसे बैग में रख के ले जा सकते हो काफ़ी अच्छी तरीके से, और ये ज़्यादा हैवी भी नहीं है बट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी है। So this is it and this is made of cloth, it's not plastic, weak plastic, like it has fiber in it but it's not weak, it it give you sturdy feel, like you know when it's closed ये बहुत ज़्यादा स्टडी रहता है। और अगर मैं बात करूँ स्टाइल की तो आप देख सकते हो प्लेन है, सोबर है, दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और आप इसे कभी भी कहीं भी अपने साथ लेकर के ले जा सकते हो।
अगर आपको ज़रूरत पड़ती रहती है, जैसे मुझे अपने घर में चीज़ों को बनाने के लिए, खोलने के लिए, तो आप इस चीज़ को 101% लें। This is quite good. मेरे पास और भी screw driver सेट थे जिनका मुंह टूट गया, जिनके बिट्स ख़राब हो गए, but let me tell you, in bits की टॉर्जनल रिजिडिटी काफ़ी पावरफुल है और ये जल्दी नहीं ख़राब हो सकते, क्योंकि मैंने इसे बहुत रफली यूज़ करा है, अगर आप देख पाएंगे तो, बट इन पे स्क्रैच तक नहीं पड़ी अभी तक। This is really remarkable. और मैं इसे संभाल के रखा हूँ क्योंकि मुझे चीज़ें साफ रखने पसंद है, बट अगर आपको रफली यूज़ करना है तो भी इसको कुछ नहीं होने वाला, मैं गारंटी इस चीज़ की दे सकता हूँ आपको। अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा तो आप नीचे जाकर लिंक चेक कर सकते हैं, मैंने इसकी लिंक दी रखी हुई है जहाँ से मैंने इसे ख़रीदा था। खैर, अगर आपको ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा नहीं लगा तो भी आप इसे चेकआउट कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से it's it's a good deal you know for the price. और आजकल के छोटे मोटे कंपनीज के screw driver सेट लेने से बहुत अच्छा है बॉश, because इसका नाम है और ये आपके काफ़ी काम में आएगा चीज़ों को ख़रीदने बनाने के लिए। तो इसी के साथ हम समाप्त करते हैं इस वीडियो को। नेक्स्ट वीडियो में अपनी न्यू चीज़ों की, इंटरेस्टिंग चीज़ों की रिव्यूज़ लाऊंगा जो कि काफ़ी ज़्यादा अनबायस्ड होंगे, because मैंने इन्हें खुद अपने हाथों से अपने लिए ख़रीदा हुआ है। So I will say that. And अगर आपको साइकिलिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स और कंपोनेंट्स और डे टू डे लाइफ की चीज़ों को ज़-, को रिव्यू देखने में या फिर उनमें इंटरेस्ट है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, because you know what, I will always make video. Thanks and bye bye and welcome again. Goodbye.